आप देखिए यह विडियो, माया ट्यूटर पर मुफ्ट कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है, अभी पंजी करन करें, फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं, प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगा कर जीवन यापन करते हैं, लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके, इतने सारे महान शिक्षन आप्पन करें, के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खो दिया है, वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका, लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाएं लेने के लिए कर सकते हैं, य साथ ही अब आप जूम एप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं, यह सब माया वेब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया जा सकता है, आपके छात्रों के अलावा अन्यदूर के छात्र इस पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं, उन्हें अपना छात्र बनाएं और कक्षाई लें, एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे चूशन चात्र मिलते हैं, इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाई बन गया है, यह साबित करके कि शिक्षा केवल एक व्यवसाई नहीं है, अपने कोशल को साबित करें, बहत आए प्राप्त करें, अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे, नियमित ट्यूशन शिक्षकों के लिए महस 250 रुपे प्रतिमाह में ओनलाइन ट्यूशन लेने के लिए एक वेब पोर्टल तयार है, रोबोटिक्स कक्षाउं के माध्यम से आए अर्जित करें, अगर आप सि इसी की मदद के अभी देमो आजमाए, माया चूटर दॉनिया भर के शिक्षक और संस्थान ट्यूशन लेने के लिए इस वेब पोर्टल का उप्योग कर सकते हैं, दुनिया एक ओनलाइन क्लास की तरफ बढ़ रही है, फिर आपके छात्र एक ओनलाइन कक्षा में चले आएंगे, ओनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के लिए आपको एक वेब साइट बनानी होगी, यह बहुत महेंगा है, लेकिन सामान्य शिक्षक इस वेब साइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं, प्रोबोटिक्स क्लास क्या है? प्रोबोटिक्स कक्षाएं एक वेब पोर्टल की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षाएं हैं, जो एक बार ली गई ट्यूशन कक्षाओं की डिजिटल फाइलों का उप्योग करती हैं, वेब पोर्टल पर डैनिक कक्षाओं के विडियो और नोट्स की सूची बनाएं, इनका उप्योग बाद में बिना कक्षाएं लिए छातरों को ट्यूशन कक्षाएं देने के प्लिय किया जा सकता है, शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है, अधिक जानकारी के लिए ये कैसे काम करता है, देखें, माया वेब पोर्टल पर मैं किन विशयों की ट्यूशन ले सकता हूँ? स्कूल पाठ्यक्रम, कॉलेज पाठ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाध्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पी एस सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विज्ञान, दर्शन, यह सब विशय जैस सभी विशयों में कक्षाएं ले सकते हैं, शिक्षक छात्रों से फीस कैसे लेते हैं, फीस सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए, इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पैमिंट वॉलेट क्यू आर कोड प्रदर्शित करने के विकल्प हैं, क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वैब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है, शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है, माया पोर्टल के लिए मूल्य देखें, क्या मुझे भुगदान करने से पहले डेमो मिल सकता है, जी हाँ बिल्कुल आपको 7 दिन का डेमो मिलेगा, शिक्षकों के लिए डेमो प्राप्द करने के लिए क्या करें, यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करण करते हैं, तो डेमो उपलब होगा यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो आपको पहले साथ दिनों के लिए सभी सुविधाओं के साथ एक डेमो प्राप्त होगा मत भूलो यदि आप एक शिक्षक हैं तो केवल पहली बार शिक्षक के रूप में पंजी करन करें यदि आप एक छात के रूप में पंजी करण करते हैं तो आप इस पोर्टल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे शिक्षक का पंजी करण कैसे करें डेमो कैसे प्रापत करें अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करण करें पहले इस फॉर्म को भरें नियम और शर्त से स्विकार करें, रजिस्टर पर खलें, अपने मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर सुकृरीय धन मेल खोलें, सक्रिय लिंक पर खलें, मेम्बर लॉगिन का चैन करने के बाद अपना मेल आईडी और पास्वर्ड दर्ज करें और फिर लॉग इन करें यह गूगल के साथ लॉग इन चुनें देमो अब तैयार है अपनी प्रोफाइल संपादित करें यह विडियो देखें अपना पार्थ्यक्रम और मॉड्यूल बनाएं डेमो के बाद माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है खृप्या यह कीमत देखें इस पोर्टल पर कितने पार्थ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं पार्थ्यक्रम असीमित के रूप में सूची बद किया जा सकता है इस पोर्टल में कितने च्छात्रों को जोड़ा जा सकता है आप असी मित च्छात्रों को जोड़ सकते हैं क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं अभी रजिस्टर करें और अधेग जानकारी के लिए डेमो आजमाएं. पार्थ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है? एक बार शिक्षक बंजीकृत हो जाने के बाद, पार्थ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं? पीडियेफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें? इस पर हर जगह विडियो होंगे. आएए इन विडियो को देखें और पार्थ्यक्रम की सूची बनाएं. मैं एक छात्र हूँ. क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा? नहीं. यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्थ है. छात्र शिक्षक और पार्थ्यक्रम पा सकते हैं. लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी. मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पार्थ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूँ? पार्थ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय. संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें. यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें. स्थान दर्ज करें और खोजें. अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं. यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्य स्थानों के नामों से खोजें. वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें. अब आप इस शिक्षक का संपर्ग पत वाट्सेप उर पार्ठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं यहां आप सीधे शिक्षकों के वाट्सेप पर चेट कर सकते हैं यह शिक्षक यह मेल दुआरा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रहे हैं, तो आपको पंजी करन या लॉग इन करने की आवश्चकता है, एक रजिस्टर क्या है, लॉग इन क्या है, यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा, यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहाँ एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा, मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें, यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आप इस पोर्ट माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोलें, एक्टिवेट लिंक पर क्लिक करें, रजिस्टर अब पूरा हो गया है, अब आप अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट डाल कर लॉग इन कर सकते हैं, चयान करें, मेमब पहुँच, अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट से लॉग इ करें या Google के साथ login का चयान करें उन विशयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यक्ता है इसके लिए यहां खोजें ावाद आवश्यक्ता है झाल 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 झाल